ये ये है प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट टाइटल है, funding agency का नाम है, बजट है और objective activities, research seminar for financial assistance का। ये मैं आप लोग को दे दूंगा, आप लोग अगर चाहेंगे लिस्ट ये सारी मैं प्रोवाइड करा दूंगा आपको, जो भी आप बोलेंगे आपको मिल जाएगी। क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, बजट कितना है, कौन कौन सी कौन कौन सी फंडिंग एजेंसीज हैं, डिपार्टमेंट्स हैं, क्या क्या हैं, सब पूरा ए टू जेड इसमें लिखा हुआ है। इनके लिंक, इनको कैसे प्रोजेक्ट बनाना है, कैसे फाइल बनाना है, वो सब फॉर्मेट पूरे सारी ए टू जेड चीजें, कपार्ड है, नबार्ड है, ये सब हैं, ठीक है। ये सारी छोटी छोटी सी हैं एजेंसीज और ये इनके बजट है, ठीक है। तो आप डिसाइड ये करिए कि आपको किस फील्ड में काम करना है, हेल्थ सेक्टर में काम करना है, पहले नंबर पे अपना चूज करना है एरिया, ठीक है। छोटे छोटे से हैं, करोड़ों के हैं ये, ये पंद्रह करोड़ का है, ये बावन करोड़ का है, ठीक है। ये लाख लाख के हैं, छोटे छोटे से भी हैं, छोटे भी हैं, बड़े भी हैं, सब हैं, ठीक है। एक और वीडियो देखते हैं अभी। हम्म ये वेबसाइट्स हैं, इन वेबसाइट्स पे आपको काम करना होगा। इनके बारे में आप बोलेंगे तो मैं अलग से जानकारी दे दूंगा पूरी। ये M C A, ministry of corporate affairs, इस वेबसाइट पे बहुत अच्छे से काम करना होगा। एम सी ए के बारे में अगर सुना है तो ठीक, नहीं सुना तो इस पे आपको बहुत सारा वर्क करने की जरूरत है। क्या करना है, कैसे करना है, वो हम आगे डिसाइड करेंगे, ठीक है। ठीक, अब आप लोग बताइए क्या क्या चीज है, आपके क्वेश्चंस क्या क्या हैं, कौन कौन सी चीजें। सबसे पहले नंबर पे तो आप बात कीजिए कि आपको क्यों मिलेगा। बिजनेस के इनकम्स हो गए, आपके रूल्स ऑफ सक्सेस हैं, फॉलो अप आपको कि आपको अधिकारी से कैसे फॉलो अप करना है, कैसे कॉल करना है, मेन चीज फॉलो अप है, वहीं पे आपका हंड्रेड परसेंट पैसा होता है। इसके बाद अभी हम आपको वो भी दिखाएंगे प्रोजेक्ट कौन कौन से हैं, कितने हैं।
लिंक कैसे प्रोवाइड होगा?
और हाँ, और विदेश यात्रा है ना, फ्री ट्रेवल, फ्री ट्रेवल भी होता है एनजीओ से। इक्कीस वेज हैं जो आप विदेश में फ्री यात्रा कर सकते हैं। ठीक, तो विदेश में फ्री यात्रा कैसे करेंगे, अपनी टीम कैसे बनाएंगे, कितने लोगों के पास टीम है नहीं है, टीम बिल्डिंग, टीम बिल्डिंग करना है, फाइल रेडी करना है। अब जो क्वेश्चंस हो वो थोड़ा सा आप उसमें डाल दीजिए चैट में, तो मैं उन्हीं चीजों को अच्छे से और क्लियर करूं, देख लूं कि कौन कौन से थे आपके टॉपिक पॉइंट, वही मैं कवर कर रहा हूं कि नहीं। मैसेज कर दीजिए चैट चैट में। आप लोगों ने जो फाइल रेडी की है, आप लोगों के पास जो फाइल है, डॉक्यूमेंट्स हैं, उनकी पूरी पूरी फाइल आपकी कैसी होनी चाहिए, पूरे फाइल उसमें जो रजिस्टर्स हैं आपके पास, कितने टाइप के आपके पास रजिस्टर्स हैं, उसकी पूरी डिटेल होना चाहिए कि डॉक्यूमेंट्स आपके पास कौन कौन से हैं, रजिस्टर्स कौन कौन से हैं, आपका एजेंडा है, एजेंडा और आपकी कार्यवाही रजिस्टर नहीं होगा, वो होना जरूरी है। ठीक है, इस तरीके से होगा वो। जितने भी मेंबर्स हैं, आपकी डेली डेली मेंबर्स की मीटिंग कब कब होती है, वो पूरे रिकॉर्ड्स होना आपके पास जरूरी है। ठीक है, ऐसे फाइल होंगी पेपर्स में, ये सब मैं आपको देने वाला हूं। ये प्लेबुक है, ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं इसमें। ठीक है, कैसे करना, क्या करना, पूरे पूरे project प्रपोजल। ठीक, ये इतने मोटे मोटे ऐसे बनते हैं सब। आप दो दो पेज की आप फाइल लेके आते हैं, आप लेके आते हैं दो दो पेज में बस हमको फंड चाहिए, दो पेज में नहीं, मोटे मोटे प्रोजेक्ट बनते हैं, पूरी बैलेंस शीट होती है, पूरा सब इसमें एजेंडा होता है, आपके फोटोग्राफ्स होते हैं, है ना, रिजोल्यूशन होते हैं आपके, बहुत सारी चीजें होती हैं। अब आप डिसाइड करिए पहले नंबर पे तो कि एक थीम, कि आप किस थीम पे काम करेंगे, फिर उस थीम से रिलेटेड आपको क्या करना होगा, उस थीम से रिलेटेड आपको डिपार्टमेंट को फॉलो करना होगा। और फॉलो अप कैसे करना है, फॉलो अप तीन सौ पैंसठ डे का दे रहा हूं मैं, तीन सौ पैंसठ डे का तीन सौ पैंसठ दिन, मतलब साल भर डेली बदल बदल के कैसे फॉलो अप करेंगे अधिकारी को, और अधिकारी को कुछ लगेगा भी नहीं, मतलब वो माइंड भी नहीं करेगा कि आप उसको फॉलो कर रहे हो, और बड़े आराम से, ये नहीं कि रोज रोज फोन करके पूछ रहे सर फंड कब मिलेगा, फंड कब मिलेगा, क्योंकि और डील को क्लोज करना। यहाँ पे आपको तीन स्किल्स सीखने की जरूरत है। सबसे पहले नंबर पे प्रेजेंटिंग, अपने आप को प्रेजेंट करना, कम्युनिकेट अच्छे से करना, शो करना, कन्विंस करना, और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि आपका प्रोजेक्ट प्रपोजल एक्सेप्ट हो। पहले नंबर पर तो पता ही नहीं कि जाना कहाँ है कहाँ, तो उसके लिए पहले नंबर पे आप डिसाइड करिए कि किसके लिए काम करते हैं आप, एजुकेशन के लिए किस क्षेत्र के लिए काम कर रहे हैं, फिर उसी से रिलेटेड डिपार्टमेंट में जाएंगे। गवर्नमेंट फंडिंग आप कर रहे हैं, नहीं तो क्राउड फंडिंग में बहुत सारे वेज हैं, बहुत तरीके हैं, कमी नहीं है दुनिया में किसी भी चीज की। अब आप देखिए, मैं आपको बोल रहा हूं, आप नोट करना चाहें नोट कर लें फटाफट फटाफट फटाफट, और नहीं तो मैं इसको वो दे दूंगा। आप कौन कौन से ऑफिस में जाते हैं, ऑफिस आपको पता है ना कि कौन से ऑफिस में आपको जाना है, कौन से ऑफिस में नहीं जाना है, कौन सी एजुकेशन है, कौन सा डिपार्टमेंट है गवर्नमेंट का। आप आप बजट आपने बनाया अपना बजट, बजट नहीं है आपका, कितना बजट है, आपकी एनुअल रिपोर्ट, ये सारी चीजें मैटर करती हैं। अकाउंट्स आपका कौन देखता है, आप कौन सी सरकार से फंड लेंगे, राज्य सरकार से लेंगे कि केंद्र सरकार से लेंगे, पहले ये डिसाइड करिए। मतलब जैसे आप यूपी में रहते हैं तो उत्तर प्रदेश की सरकार योगी सरकार है, तो आप योगी सरकार से लेंगे या केंद्र में बैठे मोदी सरकार से लेंगे, तो ये आपको डिसाइड करना है कि राज्य सरकार में आप काम कर रहे हैं कि केंद्र सरकार में काम कर रहे हैं या किससे कोलैबोरेट कर रहे हैं आप। ठीक है, csr fund कर रहे हैं तो वो प्राइवेट फर्म से होंगे, गवर्नमेंट फंड है वो अलग है, ये समझना। अब विभाग कौन कौन से हैं वो देखिए। स्थानीय निकाय आपको मालूम है कि कौन कौन से होते हैं जो आपके आसपास के होंगे। दानशील व्यक्ति हैं, व्यावसायिक प्रतिष्ठान हैं, सरकारी अर्ध सरकारी कार्यालय हैं, समाज कल्याण विभाग है, केंद्रीय एवं राज्य समाज कल्याण विभाग है, नाबार्ड है, अवार्ड है, सिडबी है, मानव संसाधन, ये पूरी पूरी लिस्ट है, ये ये पूरी लिस्ट होती है, है ना। तो कौन से विभाग में आपको जाना है ये डिसाइड करना है। जैसे आप अल्पसंख्यक हैं तो अल्पसंख्यक के लिए काम कर रहे हैं तो फिर माइनॉरिटी का विभाग बस पकड़ लीजिए, बस एक आप डिपार्टमेंट पकड़िए, वहीं से आपका काम होगा। ठीक है, रजिस्टर कितने होते हैं आपके, रजिस्टर कितने हैं जरा हमको इसमें चैट में बता दीजिए, कितने कितने रजिस्टर आप लोगों ने मेंटेन कर रखे हैं। हाँ जी, कौन कौन से रजिस्टर होते हैं आपके पास, अधिकारी मांग देगा डॉक्यूमेंट्स, है ना। तो पहले नंबर पे आप डिसाइड कीजिए कि आप किस फील्ड में काम करना चाहते हैं, क्या इंटरेस्ट है, फिर उसके डिपार्टमेंट को पकड़ेंगे, ठीक। फिर उसको कैसे करना है वो अगला स्टेप। आपके पास चार से पांच रजिस्टर होने चाहिए और उसमें सब सब इस तरीके से ऐसे पूरा पूरा उसमें सब लिखा हो, डे बाय डे का, ये डेट बाय डेट, किस डेट में कितने लोग थे, क्या क्या हुआ, कितने लोगों ने क्या क्या कहा, उसमें क्या लिखा गया है, साइन होंगे सबके, सबके sign, photo, Aadhaar card, mobile number. आप सिर्फ अपना नंबर लिख के भेजते हैं, कोई आपसे कांटेक्ट करेगा तो कैसे करेगा? सबके जितने मेंबर्स हैं उनके सबके photo, Aadhaar card, contact number, सब। ऐसे नहीं होता,
Hello.
One one man army नहीं होता शो, है ना। और मेंबर्स अपने बढ़ाइए, वॉलेंटियर बढ़ाइए आप देश विदेश तक में। तो कैसे आप ऐसे ऐसे वॉलेंटियर आप कैसे बनाएं जो आपके कहने पर दीवार फांद जाए, आपके कहने पर दीवार तोड़ दें, आपके कहने पर अपनी जान तक दे दें। तो ऐसी टीम कैसे बनेगी? ऐसी टीम बनाना है, अगर टीम बनाना है तो टीम बिल्डिंग वाला करना पड़ेगा, है ना। अकाउंट्स अकाउंट्स मेंटेन करने होंगे। ये ह्यूमन राइट्स है इंटरनेशनल, इसको इसको ज्वाइन करिए, फ्री में, फ्री में मिलता है, यहाँ पर से बहुत सारा सामान मिलता है, जाना पड़ता है। ये ये है लॉस लॉस एंजल्स, ये अपना फ्री मटेरियल देते हैं, बहुत सारा प्रोग्राम, सेमिनार कराने के लिए ऐड भी देते हैं, बहुत सारी चीजें देते हैं, लेटर देते हैं आपको, ये लेटर है, सीडी देंगे ये आपको, और ये बुलाते भी हैं अपने यहाँ पे मीटिंग में। तो कैसे जाना है फॉरेन कंट्री में, कैसे करना है, क्या करना है, मेंबर बनना है इसका, human rights all over India में काम होगा इसका, ठीक है। ये जो प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट प्रपोजल होता है आपका, ये इतनी मोटी फाइलों में होता है, ज्यादा से ज्यादा मोटी फाइल में, ऐसे नहीं दो पेज में नहीं, पूरा पूरा ए टू जेड। इसको इसको अभी आप देख लीजिए एक बार कि क्या क्या चीजें होती हैं प्रोजेक्ट प्रपोजल में। हम्म हम्म, ये ये होता है प्रोजेक्ट। ये प्रोजेक्ट प्रपोजल में क्या क्या होना चाहिए, आपका कवर होना चाहिए, कवर लेटर होना चाहिए, ऑर्गेनाइजेशन प्रोफाइल होना चाहिए, प्रोफार्मा होना चाहिए, क्या क्या चीजें उसमें होना चाहिए, लिस्ट ऑफ बेनिफिशियल फॉर्मेट होना चाहिए, टेक्निकल डिटेल्स होना चाहिए, बजट एस्टिमेटेड होना चाहिए, फ्लो चार्ट होना चाहिए, बायोडाटा प्रोफार्मा होना चाहिए, सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास, डिक्लेरेशंस होना चाहिए आपके पास, रेजोल्यूशंस होना चाहिए आपके पास, शिपिंग लेबल होना चाहिए, इंस्ट्रक्शंस होना चाहिए। मतलब आप ऐसे समझिए कि आप प्रोजेक्ट जो आप लेने जा रहे हैं तो आपके पास एक प्रॉब्लम हो और उसको सॉल्व करने का सोल्यूशन हो कि ये समस्या है आपके एरिया में और आप उसको ऐसे करके ऐसे सॉल्व करेंगे, तो फिर आपको गवर्नमेंट और वो सारे लोग फंड देंगे। उसको आपको बताना होगा कि इतने फंड को बीस लाख रुपए को आप कैसे खर्च करेंगे, तो उसका पूरा का पूरा ये बजट एस्टिमेट, पूरा बजट एस्टिमेट होना चाहिए कि हम ये बीस लाख रुपए ले रहे हैं, इसको कैसे, ये पूरी बैलेंस शीट, ये आपको मालूम है ऑफिस की लैंग्वेज अलग होती है, है ना। ये आपके प्रोग्राम्स, ठीक है, वुमेन एम्पावरमेंट है, फॉरेन फंडिंग, फॉरेन फंडिंग के लिए आपको ये प्रोग्राम्स हैं, फॉरेन फंडिंग के ये हैं। तो प्रोजेक्ट आप बताइए, जो साहब बताइए वो मैं दिलवा दूं। ये csr फंड्स हैं, C S R fund, S C L foundation है, ठीक है, एस बी आई फाउंडेशन है। लोग अक्सर बोलते हैं सर एस बी आई से नहीं मिल पा रहा है कुछ, मिलेगा मिलेगा, कैसे मिलेगा, ऐसे थोड़ा ना मिलेगा, है ना, ऐसे नहीं मिलता। ये वेबसाइट आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है, ठीक। ये कोरोना प्रोजेक्ट्स हैं, कोरोना प्रोजेक्ट्स अगर चाहिए हो तो कोरोना प्रोजेक्ट्स के बारे में बात करेंगे, ठीक। ये आपके गवर्नमेंट एड, ये गवर्नमेंट की गवर्नमेंट के ये आपको मिलेंगे। देखिए गवर्नमेंट फंड्स हैं, गवर्नमेंट फंड्स हैं, csr fund है, फॉरेन फंड है और कोविड नाइनटीन फंड है, ग्रांट। ये चार ग्रांट के बारे में हमने बात की है, इन पे विस्तार से हम रोज बात कर लेंगे, सुबह बताएंगे सुबह कर लेंगे, कल बताएंगे कल कर लेंगे, जब आप बताएंगे तब कर लेंगे, ठीक है। ये हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के ग्यारह प्रोजेक्ट्स हैं, csr के सात प्रोजेक्ट्स हैं, फॉरेन फंडिंग के सात प्रोजेक्ट्स हैं जो अभी अभी प्रेजेंट में चल रहे हैं। आज आप फाइल कर सकते हैं इनको। कोविड नाइनटीन के पांच प्रोजेक्ट्स हैं, ठीक है, अंडर है एफ सी आर ए और C S R, COVID nineteen emergency grant projects, ये बहुत बढ़िया प्रोजेक्ट है। ये ये csr फंड, ये csr fund है, एस सी एल फाउंडेशन पे मिलेगा एनवायरमेंट के लिए, ओ एन जी सी पे मिलेगा हेल्थ मोबाइल, ये क्या लिखा है, ऑप्शन क्लिनिक, मेडिकल के लिए मिलेगा, अप्लाई अभी कर सकते हैं आप। एस बी आई फाउंडेशन में है हेल्थ कम्युनिटी सर्विस। देखिए पहले आप डिसाइड, मैंने आपसे कहा आप डिसाइड करिए आप किस एरिया में काम करना चाहते हैं, ये चीज पहले डिसाइड करिए। हंस फाउंडेशन है ये, यहाँ पे मिलेगा आपको। ये ये स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाते हैं ये N B C F D C, मैं इनके लिंक और सारी चीजें दे दूंगा आपको, ऐसा कुछ नहीं है। वेरियस एजेंसीज हैं जहां पे आपको एनवायरमेंट और कंजर्वेशन पे मिलेगा, पॉवर्टी, हंगर और ये मैल न्यूट्रिशन, ये आपको मिल जाएंगे। ठीक है, बस ठीक ठीक है। तो अब आप जो चीज पे काम करना चाहें उस चीज पे आप काम कर सकते हैं। ठीक, बाकी आपका कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो, कोई भी चीज हो। अब सुमित अब आए हैं, पूरा प्रोग्राम हो गया, <laughs> अब वो एडमिट मांग रहे हैं, मैंने मैंने दे दिया उनको अलाउ। तो सुमित अब हो रहे हैं कनेक्ट, तो ठीक है। अब आप डिसाइड करिए पहले नंबर पे कि कौन सी आपकी टारगेट है ऑडियंस, किस पे आपको काम करना है, फिर कौन सा आपको डिपार्टमेंट कवर करना है। ठीक, तो इस तरीके से करेंगे। फॉरेन टूर, टूर पे भी आप जा सकते हैं बिल्कुल फ्री में। चौदह तरीके हैं, वॉलंटियर बन के, कोई लैंग्वेज अगर आती हो तो लैंग्वेज सिखाने के लिए दूसरे एन जी ओ से जुड़ के, ठीक है। Skill development, skill development, education के लिए एस बी आई फाउंडेशन से, हाँ क्यों नहीं, क्यों भाई, देखिए आप यही यही तो मैं अभी देखिए, फिर आप देखिए, आप फिर देखिए, आप लोग देख ही नहीं रहे हैं। एक सेकंड रुकिए भाई, ये है csr fund, ये ये csr fund है, ठीक है। अब csr fund में कैटेगरी देखिए, कैटेगरी कौन कौन सी है। इन्वायरमेंट पे मिलेगा एच सी एल फाउंडेशन से, मोबाइल क्लिनिक है, ये हेल्थ है, हेल्थ है, हेल्थ है, स्किल डेवलपमेंट है, ठीक, ये है। अभी एजुकेशन के लिए यहाँ पे नहीं है, एजुकेशन के लिए नहीं है नुजरत जी, एजुकेशन के लिए नहीं है। सैफ साहब अब आए हैं, हो गया सब अब, ठीक है। ये सब ले लीजिएगा, मैं ये दे दूंगा। एजुकेशन के लिए वहां पे नहीं है, लेकिन एजुकेशन के लिए और जगह, अभी ये मैंने सिर्फ पांच नाम दिए हैं, पांच, लेकिन आप में से कितने लोग हैं जो जानते हैं कि कंपनियां, प्राइवेट कंपनियां कितनी होती हैं? जैसे मुंबई में जो इंडस्ट्रियल एरिया है वहां पे कितनी कंपनियां होंगी, औरंगाबाद में, महाराष्ट्र में औरंगाबाद से अगर कोई है तो वो बताए, एम I D C और वालुज में कितनी कंपनियां हैं, हैदराबाद से है कोई तो वहां पे देखें वहां पे कितनी कंपनियां हैं, प्राइवेट कंपनियां। तो वहां पे वो चीज, वही तो मैं कह रहा हूँ आपको तीन स्किल्स की जरूरत है कि आप जाएं और वहां पे मालूम करें कि C S R fund कौन कौन सी कंपनी प्रोवाइड कराती है। फिर वहां पे आपका आएगा क्लोजिंग स्किल कि आपको डील डन करना आना चाहिए। और क्लोजिंग के हम देते हैं हंड्रेड वेज कि आप डील हंड्रेड परसेंट डन करोगे। डील डन करने का मतलब होता है कि आप जाओगे, पैसा या कैश चेक में लेके वापस आओगे, इसको बोलते हैं done, close, close the deal, deal को डन करोगे आप, हंड्रेड परसेंट गारंटी है मेरी, ठीक है। वो हंड्रेड प्लस स्किल्स देते हैं। और फिर होता है फॉलो अप, और फॉलो अप पहले भी होता है बाद में भी होता है। फॉलो अप बहुत जरूरी है, सक्सेस करना है तो फॉलो अप करना सीखना होगा कि कैसे फॉलो अप लेना है, फॉलो अप कैसे करना है क्रिएटिव वेज में, तो क्रिएटिव वेज में फॉलो अप लेना। हाँ, और एक चीज और मैं तो भूल ही गया, इन सबके साथ में रियल एस्टेट का बिजनेस भी है, वो भी रह गया था, एक और आ गए, सो सो के जाग रहे हैं। तो रियल एस्टेट का है और टूर एंड ट्रेवल्स का है। तो अगर आप लोग जो भी हैं, जिस चीज में, मतलब जिस चीज में भी आप इंटरेस्टेड हैं, वो चीज पे हम बात कर लेंगे। नंबर सबके पास मेरा है, जिनके पास नंबर नहीं हो वो आपस में शेयर कर लीजिएगा, नहीं तो नंबर मेरा नोट कर लीजिए। नंबर है मेरा seven seven four two nine five nine one five one. अब कल जो मीटिंग होगी, अभी बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने बारह हजार, इक्कीस हजार, पच्चीस हजार, पचास हजार, ये सब लेवल्स हैं। जैसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने सिर्फ डायमंड वाला ज्वाइन करा है टू नाइन नाइन का, बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने सेकंड लेवल ज्वाइन करा है सिर्फ वन थाउजेंड का, बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने ग्यारह हजार का पेमेंट कर दिया है, बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने पच्चीस हजार का करा है, जिन्होंने बहुत सारे हैं जिन्होंने पचपन हजार का किया है, कुछ हैं जिन्होंने एक लाख बीस हजार का किया है। तो जो जिसका पेमेंट है उस तरीके से उसके लेवल्स हैं। अब आप डिसाइड करिए कि आपको क्या करना है, ठीक है। तो first we need to understand the procedure, after that we will decide, या you will decide what will you do और what will you not to do, क्या करना है क्या नहीं करना। और एक बात ध्यान रखिएगा, you get something when you give something, you never give. आप मतलब जब आप कुछ देते हैं तभी आपको मिलता है, बिना दिए नहीं मिलता है, है ना। You get something when you give something, जब आप कुछ देते हैं तभी आपको मिलता है, ठीक। तो आप देखिए क्या करना है, कैसे करना है, फिर आप चाहेंगे तो मैं daily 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 meeting करूंगा। और कोई टॉपिक रह गया हो जो हमने बात की थी? हम्म कोई और चीज रह गई हो तो वो क्लियर कर दीजिए, पूछ लीजिए उसमें चैट में। मैं है ना, कि क्या क्या है। ये हो गया, ये हो गया इनकम फ्लोज। हाँ, और एक चीज और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, हाँ एक एक रह गया, एक रह गया, एक रह गया, बहुत इंपॉर्टेंट चीज, सबसे इंपॉर्टेंट। दीपक दीपक गुप्ता, कंफ्यूजन, क्या कंफ्यूजन है, लिख लिख दीजिए। अरे वो ट्वेल्व ए एटी जी वो अलग है, वो अलग है, वो इशू अलग है। देखिए एक चीज समझिए, मैंने आपको बताया है, हाँ तो काम कैसे होगा, काम होता है कोलैबोरेट करके। कोलैबोरेशन एक वर्ड होता है जिसको हम बोलते हैं दूसरे के साथ जुड़ के। आपके पास कोई चीज है नहीं है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन किया दीपक जी, बहुत अच्छा, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन था आपका, बहुत अच्छा किया आपने जो आपने पूछा। ये ऐसी ऐसी जो सवाल हो वो क्लियर कर लीजिए, क्योंकि मैं भूल जाता हूँ, बहुत सारी चीजें होती माइंड में। हाँ तो मैं कह रहा था कि कोलैबोरेट एक वर्ड होता है, बहुत सारे लोग हैं, बहुत बड़ी बड़ी संस्थाएं हैं जो all over India, all over world काम करते हैं, मतलब पूरी दुनिया में काम करते हैं। तो वो जब पूरी दुनिया में काम करते हैं तो पूरी दुनिया में वो खुद थोड़ी ना जाते हैं काम करने, उन्हें चाहिए होती है टीम। तो वो लोग लोगों से, छोटी छोटी संस्थाओं से कोलैबोरेट करते हैं। बड़ी बड़ी संस्थाएं हैं वो छोटी छोटी संस्थाओं को कोलैबोरेट करती है। यही तो मैं आपसे कह रहा हूं कि आप छोटी छोटी संस्थाओं से कोलैबोरेट करेंगे, आपको कुछ भी नहीं लगाना पड़ेगा ना अपने डॉक्यूमेंट्स लगाना पड़ेंगे आपको, क्योंकि देखो कोई संस्था नहीं जाती है सामने। जैसे मेरी संस्था है तो मेरी संस्था थोड़ी ना जाएगी अधिकारी के सामने, ना मेरी संस्था जाएगी रोड पे काम करने। मेरा एन जी ओ है तो मेरा एन जी ओ रोड पे जाएगा काम करने के मैं जाऊंगा काम करने? आप बताइए भाई, मेरा एन जी ओ है, मेरी संस्था है, आपका एन जी ओ है, आप जाते हैं मीटिंग करने के, आपका एन जी ओ जाता है मीटिंग करने अधिकारी से। तो काम इंसान करते हैं, ह्यूमन करते हैं। यही तो सीखना है कि कैसे, यही तो समझना है, इसी चीज को समझना है कि कैसे आप लोगों से डील डन करेंगे, आपका प्रेजेंटेशन कैसा है, आपकी पिच कैसी है, आप आप प्रपोजल कैसा देते हैं। प्रपोजल समझते हैं ना, मतलब आपने बात कही, इसको इसको बोलते हैं सेलिंग स्किल। सेलिंग का मतलब होता है कि परसुएशन, निगोशिएशन, कम्युनिकेशन, ये आपको जरूरी है कि आप कैसे कैसे निगोशिएट करते हैं, कैसे आप कम्युनिकेट करते हैं, कैसे प्रेजेंट करते हैं, कैसे कन्विंस करते हैं सामने वाले को कि वो आपको, यही तो यही चीज सीखना है, इसको बोलते हैं सेलिंग स्किल। जैसे नौकरी के लिए मैं गया, जॉब के लिए, और जॉब के लिए सौ उम्मीदवार हैं, तो सौ में से मुझे ही कैसे लिया जाए। मैंने सी वी भेजा, अपना रिज्यूमे मैंने भेजा जॉब के लिए, तो मेरा ही रिज्यूमे क्यों सिलेक्ट हो। ये होती है सेलिंग स्किल। ये सीखना जरूरी है कि सारे रिज्यूमे छोड़ के कंपनी वाला मेरा, तो वो वो आपको जानना होता है वांट और नीड, के सामने वाला क्या चाहता है, सामने वाले की नीड क्या है, वांट क्या है, उसके ऊपर आपको प्रहार करना होता है। आपको समझना होता है कि सामने वाला चाहता क्या है। ये सारी चीजें हम सीखेंगे अगर आप सीखेंगे। फॉरेन टूर है, बहुत सारी चीजें हैं, रियल एस्टेट है। आप अगर चाहते हो तो आप अपना वर्कशॉप, आप अपने यहाँ पे, आप अपने एरिया में वर्कशॉप आप लगाओ और वहां पे वर्कशॉप मैं दूंगा आके, वहां पे सारी चीजें प्रोजेक्टर से होंगी और सब आपको दिखा दिया जाएगा कि क्या है क्या नहीं, स्टेप बाय स्टेप। आज फर्स्ट डे था तो इसलिए थोड़ा थोड़ा, क्योंकि ज्यादा अगर कर दूंगा तो वो सब बाउंस हो जाएगा, है ना। तो नोट अगर कर लिया हो काफी सारी चीजें जो पॉइंट है या कुछ भी है, ठीक है। हाँ, तो जो भी चीज है वो स्टेप बाय स्टेप जानेंगे और धीरे धीरे, क्योंकि एकदम से अगर करेंगे तो सब सब गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। तो चीजें आगे समझ में, तीन स्किल्स पे आपको मेन फोकस करना है। पहला नंबर है सेलिंग स्किल, दूसरा है क्लोजिंग स्किल, डील को डन करना, और तीसरा है फॉलो अप। ये तीन स्किल्स में आपको महारत हासिल, मतलब आपको जो प्रपोजल लिखना है वो प्रपोजल ऐसा होना चाहिए, प्रपोजल प्रपोजल समझते हैं ना, मतलब मैं प्रपोज करूं किसी को तो वो हाँ बोले, समझ रहे हैं। जैसे मैंने मैंने किसी किसी को देखा है ना, ये एग्जाम्पल को गलत मत लीजिएगा, लेकिन मैं सिर्फ समझाने के लिए कर रहा हूं। आप लोग सब लोग समझदार लोग हैं और अच्छे लोग हैं, तो मेरी बात को गलत मत लीजिएगा, मैं हिंट दे रहा हूं बस, उसको उसको समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। तो मैं मैं सम, समझ गया ना, जैसे एक लड़की है और उसको दस लोग प्रपोज करने आ रहे हैं, तो लेकिन वो दस के दस के साथ में थोड़ा ना शादी करेगी, वो किसी एक के, तो वो एक प्रपोजल कैसा होगा जिसमें वो यस बोले और वो भी आपको, तो वो चीज सीखना होती है, उसको बोलते हैं हम लोग सेलिंग स्किल, ठीक है। ये बहुत जरूरी है, लाइफ में आगे बढ़ना है तो ये सीखना पड़ेगा कि कैसे कम्युनिकेट करना है, कैसे है ना प्रेजेंट करना है प्रपोजल। और एक सबसे बड़ी चीज, हाँ एक चीज और मैं भूल गया फिर से भाई, social media, social media platform, social media platform best है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बहुत जरूरी है। जो लोग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे नहीं है, सक्सेस का पहला रूल है, अभी मैंने दिखाया था सक्सेस का रूल क्या है। सक्सेस का रूल क्या है, सबसे पहला रूल क्या है, शो अप। थर्टीन रूल है सक्सेस के, कितने रूल हैं, तेरह रूल है सक्सेस के, कितने हैं, थर्टीन। कौन कौन से हैं नोट कर लीजिए अगर चाहें तो फटाफट, अब मैं समअप करूंगा इसको। पहला है शो अप। शो अप मतलब दिखना, क्योंकि जो दिखता है वो बिकता है। अगर आपका आपका संस्था है, आपके ये आपकी संस्था है, ये पहला रूल है शो अप। दूसरा है हंड्रेड परसेंट फिलोसफी, फिर attitude of service, give give give, लेने से पहले देना होता है, focus on your dreams, exercise, और बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है।
तो इस चीज को समझिए। आपका आप दिखते ही नहीं है। मैं अक्सर बोलता हूं कि सर आप अपने सोशल मीडिया लिंक्स भेजिए, लोगों के पास सोशल मीडिया लिंक नहीं है, यूट्यूब चैनल नहीं है, फेसबुक पेज नहीं है, ट्विटर नहीं है, टेलीग्राम नहीं है, कहीं पर भी कुछ भी नहीं है। जबकि आपको अपनी अपनी हर जगह फेसबुक पे, लिंक्डइन पे, ट्विटर पे, हर जगह आपको अपनी प्रेजेंटेशन देनी ही देनी है, क्योंकि सक्सेस का पहला रूल है शो अप। शो अप मतलब दिखना, जो दिखता है वो बिकता है, जो दिखता है वो बिकता है। तो आपको दिखना चाहिए, क्योंकि लोगों को मालूम होना चाहिए आप क्या काम कर रहे हैं, क्या क्या एक्टिविटीज हैं, क्या क्या गतिविधियां हैं, वो सारी चीजें आपकी होना चाहिए। कहाँ? सोशल मीडिया पे। Social media is the best platform platform और ये फ्री मीडियम्स है, यहाँ पे कोई पैसा नहीं लगता, फ्री फ्री मीडियम्स, ठीक है। चलिए ठीक, बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। अब मैं इसको समाप्त कर रहा हूँ, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट मीटिंग में। हाँ, अगर सोशल मीडिया अकाउंट बनाना है, नहीं बनाना है, वो बनवा दूंगा मैं, चैनल मोनेटाइज भी करवा दूंगा, ठीक है। आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो जाएगा आपका गारंटी से, वो भी विद इन फोर्टीन डेज, चौदह दिन के अंदर अंदर मोनेटाइजेशन, पैसे आना शुरू। तो इनकम के वेज हैं वो सारे लीजिए और करिए, ठीक है। ट्वेल्व ए और एट्टी जी के बारे में भी बताएंगे, वो सब आगे के स्टेप्स हैं। पहले पहले नंबर पे पहला नंबर तो एक तैयार कीजिए, पहले एक थीम डिसाइड करिए कि मुझे इस रास्ते पे चलना है। एक मंजिल होना चाहिए ना आपके पास, जैसे मुझे मुझे बॉम्बे जाना है, कहीं जाना है, तो वो एक मंजिल होगी, फिर उसका रास्ता होगा। तो वो चीज पहले डिसाइड करिए कि किस क्षेत्र में काम करना है, है ना, किस एरिया में जाना है, कैसे करना है। ट्वेल्व ए और एट्टी जी होता है आपको टैक्स बेनिफिट्स के लिए। अगर ट्वेल्व ए है तो आपको बेनिफिट है, और एट्टी जी है तो जो सामने वाला होगा उसको टैक्स में छूट मिलती है, रिबेट मिलती है। इसलिए होता है जब आप किसी से donation लेते हैं तो आपको टैक्स देना पड़ता है, पैसा लेते हैं, पैसा लेते हैं तो टैक्स देना पड़ता है। लेकिन ये संस्था एन जी ओ ऐसा होता है जिससे आपको टैक्स नहीं देना पड़ता। तो ट्वेल्व ए अगर आपके पास है तो आपको टैक्स नहीं देना है, ठीक है। और एट्टी जी है तो आप सामने वाले को क्या दे सकते हैं, उसको रिबेट दे सकते हैं, टैक्स में छूट, कर में छूट दे सकते हैं, ठीक है। ये समझ में नहीं आएंगी आपको ऐसी चीजें, ये समझना पड़ेगी, किसी लीगल बैठना पड़ेगा एडवोकेट के साथ में। ट्वेल्व ए और एट्टी जी का सिर्फ ये रूल होता है। क्या रूल होता है कि आपको टैक्स में छूट मिलती है। ट्वेल्व ए है तो ट्वेल्व ए का मतलब है कि आपको छूट मिलेगी। एट्टी जी है तो एट्टी जी में अगर आप जैसे रसीद काट के देते हैं ना आप, जैसे आपके पास लोग आएंगे उनको आप रसीद काट के देंगे कि फीस की आपने या कुछ भी, तो आपने जो काट के दी तो वो लगाएगा। अगर नौकरी पेशा वाला आदमी है तो वो अगर अपने टैक्स के लिए लगाएगा तो वहां से उसको बेनिफिट मिल जाएगा, ठीक है। ये होता है ट्वेल्व ए और eighty G. F C R A, C S R, बहुत सारी चीजें हैं, वो सब हम करेंगे धीरे धीरे, ठीक। तो रोज करेंगे थोड़ा थोड़ा, धीरे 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 धीरे, एकदम से दिक्कत होगी, ठीक है। तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। अब मैं इसको मीटिंग को समाप्त करता हूँ। बाकी किसी को कोई क्वेरी हो, कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो तो वो मुझे करें। मैं कल भी मीटिंग कर सकता हूँ मॉर्निंग में अगर आप बोलेंगे, क्योंकि मैं आज सुबह से मीटिंग ही कर रहा हूँ। जितने भी मेंबर्स थे सबको अलग अलग डिवाइड करके सुबह से मीटिंग, और इसलिए मैं फोन का जवाब नहीं दे पाता हूँ, इसलिए मैं मैसेज नहीं कर पाता हूँ, क्योंकि मैं बहुत थक जाता हूँ सुबह से मीटिंग कर। अब जैसे ऐसे मीटिंग कर रहा हूँ तो अब फोन करते रहेंगे बहुत सारे लोग, अब बहुत सारे लोग लगेंगे फोन करने और घुसे रहेंगे, और वो इतना फोन करते मतलब सत्रह सत्रह अठारह अठारह कॉल। अबे भाई एक बार में नहीं रिसीव हो रहा तो थोड़ा वेट। चलो खैर, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग का, बहुत बहुत धन्यवाद, आप आए, बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट मीटिंग में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। और एक वो शेर है, मैं थोड़ा सा पढ़ना चाहता हूँ, वो उनका है एक बहुत अच्छा, हाँ ये वो उनके स्टेटस पे था, ये मुझे बहुत अच्छा लगा। कीमती है सिक्के, ईमान सस्ता है, यहाँ रिश्तों का मतलब ही मतलब का रिश्ता है। मैंने सोचा है कि मैं उनसे इजाजत ले लूंगा, और ये अगर उनका है तो मैं इसको हर वीडियो में बोलूंगा। बहुत जबरदस्त शेर लगा मुझको ये। बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग ने अपना कीमती वक्त दिया, आप लोग ने अपना टाइम दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के नेक्स्ट मीटिंग में, वीडियो की आदत पड़ी हुई है, ठीक है, तब तक के लिए ओके, टाटा बाय बाय, शब्बा खैर। ठीक,
हाँ सर।
thanks thanks T H A N K S, thanks, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।